जहें डिफेंस लवर्ज आज की टॉप हैडलाइन्स कुछ इस प्रकार है कल्याणी रफाल एडवाइस सिस्टम को मिला रक्षा मंत्राले से मिसाल सिस्टम सप्लाई करने का कॉंट्रेक्ट सब इंडिय का कहना है कि इंडियर एरफोस के लिए पेश करेंगे क्रिपनी फाइटर्स एरफोस की मेडियन ट्रांसपोर्ट एरकार्ट फॉले डील में कॉंपेटिशन हुआ टफ रफाल एम फाइटर्स के डील पर निगुसियेशियन्स हुए स्टार्ट और भारत के न्यूक्लिय सब्बरेन के वाइरल वीडियो भारत के कल्यानी स्ट्रेजिक सिस्टम्स लिमिटेड और इसरेल की रफाइल एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड तो इन दोनों कंपनीज का जॉइंट वेंचर जिसका नाम है कल्यानी रफाइल एडवांस सिस्टम्स प्राइवेट लिमिटेड तो इनकी तरफ से आस सोमवार को बताये गिया कि रक्षय मंत्राले से मिसाइल सिस्टम्स को सप्लाइ करने के लिए 287.51 करोड रुपीस तक की कीमत वाला कॉंट्रेक्ट रिसीव हुआ है और यह जो ओडर से अगले 12 महिनों के इंदर एग्जेक्यूट की जाने की उमीद है और जो यह जॉइंट वेंचर यह कल्यानी रफा फाइल एडवांस सिस्टम्स लिमेंटेड है तो यह एक सेटिफाइड सीक्रेट फैसिलिटी भी है जो कि भारत और इस्रेल के रक्षय मंत्राली के लिए कई सारे सेंसिटिव डिफेंस प्रोजेक्ट पर काम करती है बाकि इसके अलावा एक अप्लेडिया है जिसमें साब इ नेक्स्ट जनरेशन की कॉम्बेट एयर कैपिबिलिटी और वर्ल्ड क्लास एविलिबिलिटी मिलेगी इसके मदद से भारत किसी भी खत्रे को किसी भी समय और कहीं पर भी फेस करने के लिए तैयार रहेगा और बाकी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपके विचार में जो एक gripper नी fighter है तो इसके द्वारा Indian Air Force के इस MMRC प्रोग्राम को जीतने के 100 में से कितने प्रतिशच चांसेस हैं अगर ये MMRC वाला प्रोग्राम कैंसिल नहीं होता है तो भारत में ये रूसी राजदूत की दरब से एक बाग फिर से ये सपस्ट किया गया है कि भारत के लिए जो S-400 Air Defense Missile Systems की डिलीवरी है तो वो ओन ट्रैक है और ये सिस्टम सेड्यूल टाइम के अनुसा डिलीवर किये जाएंगे और सारे प्रयास जा रही है इनकी डिलीवरी के अगले साल के अंतर तेक कंप्लीट करने के लिए इसके अलावा एनाई के साथ खास बाचीत में इस बात को भी रिकागुनाइज किया है कि भारत और रॉशिया इन दोनों ही देशों के एकनॉमिक डेवलेपेंड सेटिस्फेक्ट्री हैं और दोनों ही देश एकनॉमी प्रैक्टिकली कॉपरेट किया है और भारत तो रॉशिया का डिफेंस कॉपरेशन विहदी विस्तरत और व्यापक है और रॉशिया प्लेयर्स पे लगाए गए कई सारे प्रतिबंदों के बावजूद भी भारत के साथ यह आगे भी लगातरा जारी रहेगा और रॉशिया सक्रिय रूप से मेंगें इंडिया प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर रहा है और केवल डिफेंस ही नहीं बलकि सिविल प्रोडॉक्शन रेलवेस तो इन दिशा में भी काम किया जा रहा है और जबकि रॉशिया ने भी भारत की तरफ से इसमें दिल्चस्पी और इराद भारती प्रधानमंत्री के साथ टेलिफॉणिक कनवर्सेशन में दिया है इसमें उनकी तरफ से कन्फर्म किया गया है कि दिल्ली में आयोजीत होने वाले G20 समिट में रश्य को रिप्रेजेंट करेंगे रश्या के विदेश मंत्री बाकि इस तैलिफॉनिक कन्वेसेशन में दोनों देशों के लीडर्स के बीच bilateral, reasonable और global issues को भी discuss किया गया था और भारत की G20 presidency की तरफ रश्या ने जो लगातार अपना support दिखाया है तो इसके लिए भारतिय प्रिधार मंत्री ने अपना आभार भी व्यक्त किया और जबकि इस conversation में रश्यन रास्टरपती ने भारतिय प्रिधार मंत्री को चंदरियान 3 mission की सफलता के लिए वधाई भी दी और आगे भी space sector में भारत और रश्या के by little cooperation को विक्सित दरने के लिए अपनी बात को दोराया जैसे कि अपनी multi-mission capabilities को enhance करने के उद्धेश के साथ Indian Air Force को तलाश है नए medium transport aircraft की और Indian Air Force द्वारा करीब 40-80 aircraft लिए जाएंगे और इन aircraft की जो खरीद है वो Making India Initiative के माधियम सही की जानी है तो अब इससे जुड़ी एक report हिंदुस्तान टाइम्स की तरफ से देखने को मिलिए और इस report के मुताबिक Air Force के इस medium transport aircraft वाले प्रोग्राम को जीतने के लिए जो competition है वो tough हो चुका है और तीन main contenders है जो कि इसके लिए compete कर रहे है जिसमें इसे है कि यूएस के Lockheed Martin का C-130J दूसरा contender है ब्रजील का Embraer C-390 Millennium और तीसरा है Air Force का A-400M और रिपोर्ट के मुताबिक यह जो डील है इसमें technology transfer के साथ स्वधे सी content के अधिक मात्रा के लिए भारत में ही manufacturing line को इस्थापित करना भी शामिल है और Air Force को requirement है 18 से 30 तन तक की कार को carrying capacity रखने वाले एक नई transport aircraft की और जबकि आसमवार को Embraer की दरब से कहा गया है कि इंडिन एर फोर्स के इस order के लिए compete करनी के लिए उन्होंने groundwork कर लिया था और वे इस परियुजना के लिए भारत में ही local firms के साथ possible partnership के लिए बातचीत भी कर रहे थे उनके यह भी मानना है कि इस competition में जो बाकिए aircraft है वो भी काफी अच्छे हैं लेकिन उनका जो C390 है तो उसके अपने कुछ advantages है जैसे कि latest technology, multi-mission capability, operational flexibility और low operating cost तो इसलिए इंडिन एर फोर्स के लिए ज्यादा value को अपरेट कर रही है वहीं Airbus भी C295 वाले प्रोग्राम में शामिल है जबकि अम्रियर द्वारा भारत में अभी तक आठ जैट supply किये गए जो जो की वी वी आइपे के ट्रैवल और एवाक्स प्लेटफॉर्म के लिए इस प्रोग्राम के लिए भारत में parts को manufacture करने से लेकर MRO facilities को स्थापित करने और technology transfer से लेकर final assembly तुसरे के सबसे best localization plan को propose करेंगे जो कि आस तक किसी भी original equipment manufacturer के द्वारा ओफर नहीं किया गया है जब से भारत की तरप से इंडिनेवी के लिए 26 Rafale M fighters को खरीदने वाला प्रस्ताव clear किया गया है तो इसके पास से अब जाकर इस deal के लिए पहली बार French Defense Minister के officials ने अपने Indian counterparts के साथ meeting conduct करी है और latest media reports के मताबिक यह जो meeting है यह पिछले सब्तहा आयोजीत की गई थी जबकि French side का भी यह कहना है कि अगर जरूवत पड़ेगी तो वे अपने aircraft के production को 18 aircraft per year से 30 aircraft per year तक बढ़ा देंगे और जबकि The Print के report के मताबिक 26 Rafale M fighters के खरीद के लिए financial codes को लेकर जो भारत है वो जल्दी French government को letter of request भी भी भीजेगा लेकिन इसके साथ इस report में इस बात को भी clear किया गया है कि Indian Air Force जो की 114 multi-role fighter aircraft को लेना चाह रही है और जिसके लिए Rafale को ही natural choice माना जा रहा है लेकिन फिलाल अलबे देख Air Force और Navy के Rafale fighters का कोई भी joint acquisition plan नहीं किया है हालनकि aviation experts यह मानते हैं कि अगर Air Force और Navy की requirement है उसे सयुक्त रूप से आगे पेश किया जाए तो इसे इन aircraft की खरीद की जो cost है वो काफी नीचे आ सकती है और यह भारत के लिए फाइदे बंदी साबित होगा और जबकि फ्रेंच form dissolved aviation भी पहले ही clear कर चुकी है कि अगर Rafale fighters भारत में ही manufacture करना है तो उन्हें कम से कम 100 orders चाहिए तो अगर Navy और Air Force अपने requirements को एक साथ पेश करते हैं तो इससे Rafale M की manufacturing line भी भारत में आएगी और उससे रोजगार की नए अफसर भी create होगी लेकिन फिलाल अभी जोई meeting हुई है इसमें Indian Air Force की कोई भी requirement नहीं रखी गई है और इसमें के अगर Rafale M fighters की deal के बारे में ही बात हुई है केनिया के रक्षय मंत्री आज 28 अगस से भारत की टीन डिविसी विजिट पर हैं और कल वे 29 अगस को अपने भारते counterpart रक्षय मंत्री श्री राज्या सिंग के साथ meeting conduct करेंगे और अपने इस भारत विजिट के दोरान वे इंडियन शिप यार्ट और defense industries का भी धोरा कर सकते हैं इस दोरान दोनों देशों के बीच के ongoing defense cooperation activities को review किया गया और साथ ही दोनों पक्षयों ने अपने बीच के defense cooperation engagements को और बढ़ाने के लिए सहमेती भी दिये बाकि इसके लावे का video के social media पर चीन के नए J-35 carrier based stealth fighter aircraft के flight test के पहली वीडियो सामने आई है और इस J-35 fighter के मार्दियम से जो चीन है वो अमेरिका के F-35B fighter को challenge करना चाहता है और जबकि social media पर एक और वीडियो क्लिप का फिर वाइरल हो रही है और इस वीडियो क्लिप को लेकर ये का जा रहा है कि इसमें जो सब्बरीन दिखाई दे रही है वो भारत की पहली nuclear powered ballasting missile सब्बरीन INS Arihant है और इसे INS Arihant की इस तरह की पहले recorded footage भी कहा जा रहा है हालनकि इस दावे में कितनी सच्चाई है तो फिलाल अभी इसके पुष्टी नहीं की जा सकती है बाकि इसके लावा एक update है space sector से जहां इसरों की तरफ से officially confirm किया गया कि जो भारत का पहला solar mission है आदित्य 11 तो इसे 2 सितंबर को श्री हरी कोटा से 11 बच के 50 मिनट पर launch किया जा जाएंगे और जबकि गगन्यान mission के दूसरे face में व्यों में तरह नाम की humanoid को space में भीजा जाएगा और इन दोनों faces को सफलता पुर्वक complete करने के बाद ही इस गगन्यान mission का manned mission perform किया जाएगा बाकि अब समय है आज की तिहास का आज एक दिन 1993 में देश के प्रतिय अपने क का परिचे देते हुए हवलदार अजीट सिंग वीर गति को प्राप्त हुए और इन्हें मरडो प्रांत वीर चक्र से सम्मानित किया गया आजिक दिन 1965 में हमारे वीरों ने तीन दिन तक चले लडाई के बाद हाजिर पिर को पाकिस्तानियों के कबजी से छोड़ा कर यहां पित रंगा लहराया था आलों कि फिर बाद में नेकोसियेशन करने के बाद यह वाला चेत्र वापिस से पाकिसान को दे दिया गया था और आज इका वो दिन है जब भारत और पाकिस्तान के बीच 1971 में सरेंडर करने वाले पाकिस्तान के 90,000 सथीक सानिकों को छोड़ने के ल समय है आज के टॉप थरी कमेंट्स का क्यों यह रहे आपके स्क्रीन पर आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही उमीद आपको एपिसोड पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए और बाकि हमारे मचन डायस के नए डिजाइन्स को चैक आउट करना ना भूले जिसके लिंक आपको वीडियो के सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें झाल